hello friends, आज हम इस ओनिडा टीवी में यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल करेंगे। ये ओनिडा का 40 इंच का एलईडी टीवी है। इसी टीवी में आज हम यूनिवर्सल बोर्ड इंस्टॉल करेंगे। आप अभी देख पा रहे हैं universal main board with power supply का बॉक्स आपके सामने है। पर फ्रेंड, जो बॉक्स के ऊपर नंबर है, यह नंबर इसका असली नंबर नहीं रहता है। आजकल बॉक्स भी जो है सब एक जैसा ही आने लगा है। वजह यह है कि अभी जो बॉक्स बन रहा है वो अभी यूनिवर्सल बॉक्स बनने लगा है। तो हम अगर टॉप व्यू देखेंगे तो हो सकता है सेम बोर्ड रहे, और यह भी हो सकता है कि उसमें अलग बोर्ड भी हो। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, बहुत सारे बोर्ड नंबर और बोर्ड के इमेज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आजकल जो बॉक्स बनने लगे हैं वो भी यूनिवर्सल टाइप के बनने लगे हैं।
किसी भी बॉक्स में
आप कोई भी मेन बोर्ड रख के उसमें टिक मार्क कर देंगे।
टिक मार्क गलत भी कर देते हैं, इसमें भी टिक मार्क गलत किया हुआ है। बोर्ड अपना जो है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे उसका नंबर।
यही बोर्ड आज हम इस सेट में इंस्टॉल करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी जब भी मेन बोर्ड खरीदते हैं तो आप ये ना सोचें कि बॉक्स पे कुछ और नाम है। बॉक्स के अंदर जो बोर्ड रहता है उसका नाम बैक साइड में भी आपको देखने को मिल सकता है, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आइए अभी मैं आपको इसके साथ आया हुआ रिमोट दिखाता हूँ। ये हमारा जो मेन बोर्ड है ये एसबी का मैन्युफैक्चरिंग है, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं रिमोट भी एसबी का ही है। रिमोट में कोई चेंजेस नहीं है, जो आम यूनिवर्सल बोर्ड का रिमोट आता है वही रिमोट है, सिर्फ इस पे नाम लिखा हुआ है एसबी का।
और कुछ फ़र्क नहीं है।
तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं अभी बोर्ड में आपका सेंसर PCB का वायर लगा हुआ है की का। तो क्या होता है ना कि जब भी भी मैं मेन बोर्ड ख़रीदता हूँ तो उस समय जो है सेंसर का वायर लगा करके और एक मेंस कॉर्ड जो है अटैच करके चेक कर लेता हूँ कि बोर्ड ऑन ऑफ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, बोर्ड में पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जो रिमोट उसके साथ आया है उससे ऑन ऑफ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, रिमोट वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो आप लोग भी जब भी यूनिवर्सल बोर्ड कोई भी हो, विथ पावर सप्लाई हो या विदाउट पावर सप्लाई हो, अगर आप परचेज करते हैं तो एक बार उसको सप्लाई दे करके रिमोट से ऑन ऑफ करके ज़रूर देख लें। और दूसरा यह कि जो भी शॉप से आप बोर्ड परचेज कर रहे हैं वहाँ से इसका सॉफ्टवेयर या इसका resolution code ज़रूर पता कर लें। बहुत सारे फ्रेंड क्या करते हैं कि बोर्ड तो ख़रीद लेते हैं कहीं से भी, लेकिन उसका resolution code जो है शॉप से नहीं लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, बहुत सारे लोगों को कॉल करना पड़ता है। तो ऐसा आपके साथ भी ना हो। फ्रेंड्स, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, ये मॉसफेट है पावर सप्लाई का, नया बोर्ड है, इसलिए मैंने जो है सोचा कि आप लोगों को इसका पावर सप्लाई में लगा हुआ मॉसफेट और इधर के लगे हुए कुछ कंपोनेंट के जो है क्लियर इमेज दे दूं आपको, ताकि फ्यूचर में अगर कभी ऐसा बोर्ड आपके पास भी आता है और जिसका पावर सप्लाई बर्न हो तो आप इस वीडियो के माध्यम से अपना बोर्ड कंप्लीट कर सकते हैं, उसको रेडी कर सकते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ का पावर सप्लाई सेक्शन का क्लियर वीडियो निकाला है, जिससे कि आपको एक एक कंपोनेंट का नंबर जो है साफ-साफ दिखाई दे, ताकि आने वाले वक्त में कभी ज़रूरत पड़े तो आप इस वीडियो को देखने के बाद अपना सेट रेडी कर सकें। तो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को ध्यान में रखें, अगर कभी फ्यूचर में आपको ज़रूरत पड़ता है तो आप zm electronics and institute channel को सर्च करें और वहाँ से इस वीडियो को देखें और जो भी आपकी दिक्कतें हैं उसको दूर करें। इस बोर्ड में जो है पावर सप्लाई के बाद आपको जो है मैं यहाँ पे बैकलाइट सर्किट दिखा रहा हूँ।
हो सकता है कि आने वाले वक्त में आपको यहाँ से जो है कुछ रजिस्टर कम ज़्यादा करना पड़े बैकलाइट एडजस्ट करने के लिए। वैसे तो इसकी ज़रूरत बहुत कम पड़ता है, आप सर्विस मोड ओपन करके जो है वहाँ से बैकलाइट कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाँ, अगर सर्विस मोड ही आपको नहीं पता है या सर्विस मोड ओपन करने के बाद आपको नहीं पता है कि आप कहाँ पे जाके क्या एडजस्ट करें, तो आपका बैकलाइट का वेरिएशन आएगा, कम या ज़्यादा आपकी लाइट होगा, तो आप जो है सीधे सीधे यहाँ से रजिस्टर रिमूव या ऐड करके भी जो है आप अपना बैकलाइट कंट्रोल कर सकते हैं। जो सप्लाई आपको चाहिए उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बार आप लोग देख लीजिए, फिर से बोर्ड का क्लियर नंबर आपको मैं दिखा रहा हूँ। फ्रेंड्स, इसका सर्विस मोड क्या है वह और resolution code क्या है, दोनों ही मैं अपने बारे में थोड़ा सा जानकारी आपको देने के बाद से बताऊंगा इस वीडियो में, तो आप कंटिन्यू बने रहें।
Hello friends, Z M electronics and institute में आप लोग का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं L C D L E D T V trainer Zaheer Khan Mumbai से। अगर आप सब L C D L E D T V repair की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक की, तो आप मुझसे दिए हुए नंबर पर संपर्क करें। ट्रेनिंग का डेमो एक छोटा सा मैं आपको दिखा रहा हूँ।
हाँ, बीजीएच बीजीएच जो है आपका 20 से 32 होता है, और बीजीएचपी अगर वहीं पे लिखा है या बीजीएचएम तो वो 20, 22 या 24 वोल्ट भी हो सकता है। ज्यादा से ज्यादा आप
फ्रेंड्स, अगर पैनल और सॉफ्टवेयर की अच्छे से एडवांस लेवल की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं आप लोग, तो मुझसे संपर्क एक बार ज़रूर करें। अब आगे वीडियो कंटिन्यू देखिए आप सब।
तो फ्रेंड्स, यह था मेरा अपने बारे में थोड़ा सा जानकारी। अगर आप सब सेमिनार या Institute में ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर पे मुझे आप कॉल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं बोर्ड फिटिंग हो गया है। अभी मैंने बोर्ड फिटिंग करते हुए इसलिए नहीं दिखाया आपको कि बहुत सारा वीडियो मेरा इस चैनल पे अवेलेबल है जिसमें बोर्ड कैसे फिट करना है वो मैंने दिखाया है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं सेट ऑन कर दिया हूँ और ये इसके साथ आया हुआ रिमोट है। तो जैसे कि आप भी देख कर समझ गए होंगे कि इस रिमोट में कुछ नया नहीं है। ये जो आम यूनिवर्सल रिमोट आता है सब बोर्डों के साथ में, ये भी वैसा ही चाइना रिमोट है। तो आपका यू एलेवन के साथ में जो रिमोट आता है वो भी इस पर परफेक्ट वर्क करता है। तो फ्रेंड्स, आइए अब हम इसका सर्विस मोड ओपन करते हैं। तो पहले प्रेस करेंगे मेनू, उसके बाद वन वन फोर सेवन, और जैसे ही हमारा सर्विस मोड ओपन होगा तो इसमें हमें जो है सब चार्ट दिखाई देगा। तो बाकी हमें कहीं पे भी छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ इसमें एक स्पेशल सेटिंग पे जाना है और दूसरा पैनल एडजस्ट पे जाना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं स्पेशल सेटिंग में जो है इसके यूआर्ट डिबग है, वाइट पैटर्न है, तो इनको हमें नहीं छेड़ना है। और पावर ऑन लोगो है, तो अगर आपको ऐसा लगता है कि सेट होने होने के बाद से जो है लोगो आना चाहिए तो आप पावर ऑन लोगो ऑन कर लीजिए। आपका सेट जिस भी ब्रांड का है आप यहाँ से उस ब्रांड का लोगो सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे L G, Samsung, Micromax, Philips, Sony, Toshiba, Videocon, capture. Capture में आप अपने मर्जी का लोगो डाल सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि लोगो सेट करना है तो ही लोगो ऑन कीजिए, और जैसा चाहे जो भी चाहे आप लोगो सेलेक्ट कर लीजिए। यह आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको लोगो क्या रखना है। उसके बाद से जो है अगर नहीं ज़रूरत है तो ऑफ़ कर दीजिए और बैक आ जाइए। अब उसके बाद से जो है आप आइए पैनल एडजस्टमेंट पे। वैसे तो मुझे इस सेट में कुछ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा फुल एच डी पैनल था और अपने आप जो है वो सेट हो गया था सब कुछ, लेकिन फिर भी मैं आपके जानकारी के लिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए बैकलाइट का जो रेंज है वो 155 है और ये इसका मैक्सिमम रेंज है। आप चाहें तो ज़रूरत के अनुसार इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। जैसा कि देख पा रहे होंगे मैंने अभी इसमें 150 रखा है। उसके बाद इसमें आता है टी आई मैप आता है, फिर ए बी पोर्ट आता है। तो ए बी पोर्ट की ज़रूरत तभी पड़ता है जब आपका लेटर्स जो है सब लिखा हुआ जो है अगर अक्षर सब फटाफट आ रहा है, फैला फैला आ रहा है, तो आप ए बी पोर्ट को ऑन ऑफ करके देख सकते हैं, उससे आपका सही हो सकता है। लेकिन किसी किसी सेट में यह ऑप्शन ऑन करने पे नो पिक्चर हो जाता है, तो आप घबराएं नहीं, आप वापस जो है उसी बटन को दोबारा प्रेस करें जिससे कि आपका अगर ऑन हुआ था तो ऑफ हो जाए। इस सेट में हमारे आप देख पा रहे होंगे कि उसको ऑन करने से इसमें जो पहले का लिखा हुआ जो दिख रहा था फटाफटा वो अब नॉर्मल दिखने लगा है। तो फ्रेंड्स जब आप एडजस्ट कर लेते हैं तो उसके बाद से आप मेनू दबा के दो बार अगर मेनू प्रेस करेंगे तो आप एग्जिट हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे। और जैसा कि आपने देखा मैंने जो है अभी सर्विस मोड से एग्जिट कर लिया है। और अब वापस जो है मैं आपको दिखाता हूँ कि इस बोर्ड में अगर हम रेजुलेशन चेंज करते हैं तो उसके लिए हमें इनपुट प्रेस करना है और उसके बाद से इनपुट के बाद से जो है three double one eight one करेंगे तो एच डी रेजुलेशन में चला जाएगा, हमारा सेट ऑफ होके ऑन हो जाएगा और वापस वो नो पिक्चर हो जाएगा।
क्योंकि ये जो पैनल है ये फुल एचडी का है। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने रेजुलेशन चेंज किया तो अभी नो पिक्चर हो गया। अभी यहाँ पे सिर्फ बैक लाइट जल रहा है। तो हो सकता है कि अगर आपका सेट एचडी हो और आपने जब ये बोर्ड ख़रीदा है तो फुल एचडी रेजुलेशन में आया है, तो फिर आपका उस समय नो पिक्चर रहेगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है सारा कनेक्शन प्रॉपर कर ले सब ध्यान से, और उसके बाद से रिमोट से उसका resolution code आप डाल दें, चेंज कर दें, तो आपका पिक्चर आ जाएगा वापस। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने जो है वापस इसका resolution code चेंज कर दिया और फिर हमारा पिक्चर आ गया जैसा कि पहले था। अभी ब्लू बैक आप देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आपको भी घबराना नहीं है, संयम के साथ आपको सब सेटिंग करना है जब भी आप नया बोर्ड परचेज करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पे अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को आप आ, सेट कर लें ऑल नोटिफिकेशन पे, ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो आपको मिलता रहे। Thanks for watching friends.